आठ मार्च 2003 की सुबा अपने घर से बाहर निकल रहा इबराहिमल मकद में जानता था के इस्राइल के हिट लिस्ट में उसका भी नाम जुड़ चुका है पलेस्तीनियन अथॉर्टी के इंटेलिजेंस ने उसे कई बार साफ़दान जो किया था लेकिन मकद में चेतावनियों को गंभीरता से नहीं ले रहा था उसके अनुसार उसने आखिर किया ही क्या था बस जिहाद, आत्मघाती, हमलो और इसराइल के सर्वनाश के उपर कुछ किताबे ही तो लिखी थी इतनी सी बात के लिए इसराइल उसे आखिर कैसे मार सकता था फिलिस्तिनी युवाओं को बरगला के चलता फिरता बॉम बनाने के अलावा मकद में इस्लामिक युनिवर्स्टी ओकाजा में डेंटल साइंस भी पढ़ाया करता था और आज की सुभा उसके बॉडिगार्ज उसे युनिवर्स्टी ले जाने के लिए उसके घर से पिकप कर रहे हैं अभी मकद में के मिट सुभी शिकार कोई 300 मीटर आगे ही चल पाई थी के तभी आकाश में मंडरा रहे दो अपाचे हेलिकॉप्टर से निकली चार हेलफ फायर मिसाइल जमीन की तरफ आती हैं और मकद में की गाड़ी को राक बना डालती हैं इबराहीम अलमकद में उसका असिस्टेंट और दो बॉडी गार्ड्स ओपरेशन क्लीन सुईप की सबसे पहली कैजूल्टीज बन चुके थे एक उपरेशन जिसे इस्टेंट के प्रधानमंत्री एरियल शरौन और उनकी सिक्यूर्टी कैबिनेट ने अभी एक महीने पहली अपरूव किया था उपरेशन क्लीन सुईप इस्टेंट द्वारा किये गए पिछले उपरेशन से काफी ज्यादा लग था इस बार इस्टेंट उनकी सरगनाओं को चुन्चुन के टार्गेट कर रहा था जो भटके हुए युवाओं को भात तरहूरों का खाब दिखा इस्टेंट की धर्ती पर आत्मगाती हमले करवाया करते थे इस बार शरोन अपना मन बना चुके थे वो कुछ भी करके हमास और दूसरे आतंकी संगठनों की समस्त लीडर्शिप का सर्वनाश कर देना चाते थे मकदमे के तीन महीने बाद इसराइल एर फोर्स का एक ड्रोन हमास के नमबर टू अब्दल अजीज रंटीसी के उपर फायर करता है लेकिन घायल हुआ रंटीसी किसी तरह बच निकलता है इसके बाद 12 अगस 2003 के दिन हमास के को फाउंडर और राजनीतिक विंग के नेता इसमाईल अभूशन आपको पाँच इसराइल हैल फायर मिसाइल्स गाजा इस्थित युएन बिल्डिंग के बाहर मार गिराती हैं मिडल इस्थ और अंतराष्टी मीडिया में एक भूचाल सा आजाता है चारो तरफ से इसराइल की आलोचना होने लगती है और आलोचना करने वालों में एक नाम युएन के सेक्रेटरी जनरल कोफी अननान का भी होता है अबुशनाप का बॉस और हमास का सरवे सरवा शेक एहमद यासीन इसराइल को खुली चुनाती देते हुए अपनी समस्थ लीडर्शिप को 6 सितंबर के दिन एक साथ एक छटके नीचे खट्टा होने का आदेश देता है इधर हमास को यादेश मिलता है और उधर इसराइल की यूनिटेटी टू हंडरेट के कान खड़े हो जाते हैं शिनबित के डिरेक्टर आवी डिचर जानते थे के हमास की समस्थ लीडर्शिप को एक साथ एक छटके में खतम करने का ऐसा सुनहरा मोका दोबारा कभी नहीं आने वाला